Welcome back to the channel guys, एक और नया व्लॉग है और अब तक तो आपका जो न्यूज़ है, जो अनाउंसमेंट है, शायद वो पता चल गई होगी, नहीं पता चली तो आपको बता देता हूँ। फाइनली ऑफिशियली इतने आप लोगों के टाइम के, आप लोगों के काफ़ी सारे लंबे इंतज़ार के बाद WWE ने खुद ऑफिशियली अनाउंस कर दिया है कि WWE का India में शो हो रहा है, जिसका नाम होगा सुपरस्टार स्पेक्टिकल। और जैसा रूमर्स और न्यूज़ में सुनने में भी आ रहा था कि Hyderabad में वो होगा, वही उसकी डेट होने वाली है। सबसे पहले तो प्रॉब्लम हुई दिल्ली वाले लोगों को, क्योंकि पहले से दिल्ली में हो रहे हैं WWE के India के शो, और उससे भी ज़्यादा प्रॉब्लम हुई मुंबई के लोगों को, क्योंकि मुंबई में उन्होंने अपना इवेंट करवाया नहीं, वो आज से काफ़ी 20-25 साल पहले जो हुआ था उसी की याद में अभी मुंबई वाले हैं। बट अभी फ़िलहाल WWE की डेस्टिनेशन Hyderabad की है। मैं सही बताऊँ तो मैं तो ऐसी उम्मीद छोड़ ही चुका था कि WWE शो भी करवाने वाली है इस साल, क्योंकि अगर सितंबर में शो जो कि निक खान ने बोला था, और बोला तो भाई हो भी गया, तो अब निक खान की बातों के बारे में भी मानना पड़ेगा। तो अगर वो सितंबर में शो है और अभी तक टिकट्स वगैरह अनाउंस नहीं हुई, डिटेल्स नहीं है, तो फिर कहाँ ही होगा। लेकिन अचानक से WWE का ट्वीट आता है जिसमें उन्होंने बताया, इवन अब BookMyShow पर फीचर भी हो चुका है ये इवेंट, जहाँ पे आप ऐसा अपना इंटरेस्ट दिखा सकते हो। बेसिकली अभी टिकट्स ओपन नहीं हुए, टिकट्स ओपन होने में टाइम लगेगा। सबसे मस्त चीज़ जो मुझे यहाँ पर लगी वो है इस शो का ग्राफिक जो कि निकाला है। मतलब सबसे पहले डिसअपॉइंटिंग बात तो ये है कि भाई रोमन रेंस अभी तक यहाँ पे नज़र नहीं आ रहे, मतलब कि वो शायद इवेंट का पार्ट नहीं होने वाले, क्योंकि अगर रोमन रेंस इवेंट का पार्ट होने वाले होते तो मेरे ख्याल से जब अनाउंसमेंट हुई पहले वाली तभी वो पोस्टर या ग्राफिक में आ जाते हैं। देखो चलो साथ में इस ग्राफिक को देखते हैं। सबसे पहले तो बीच में सेथ रॉलिंस और ड्रू मैकेंटायर हैं, तो बड़े स्टार की बात करें, बिल्कुल बड़े वाले जो WWE के मेन इवेंट वाले परफॉर्म कर रहे हैं, वो ये दो हैं इस समय। रिया रिप्ली सामने से देखोगे भाई अगर आप इस शो पे आते हो तो Matt Riddle, Jinder Mahal, Veer and Sanga obviously इनको होना ही है। सैमी ज़ेन और केविन ओवंस भी है भाई, बट केविन ओवंस का मुझे समझ नहीं आ रहा, उनको तो इंजरी हुई है, तो इसीलिए मेरे को ऐसा लग रहा है कि ये जो पोस्टर है इसमें शायद सुपरस्टार से कुछ दिन पहले बना दिया होगा और शायद अपडेट होंगे, क्योंकि केविन ओवंस का सीन तो लग नहीं रहा आने का। बैकी लिंच, नटालिया के बारे में पता नहीं क्या ही बोले, फिर गुंथर है, साथ में लुडविग काइजर है, शैंकी है, और ये एनएक्सटी के सुपरस्टार। पता, मैं तो ये सोच रहा हूँ कि डाला होगा तो पता नहीं क्या सोच के डाला, जो ये चेतन बोला था कि इसलिए डाल दिया कि कुछ लोग मार्क हेनरी समझ के टिकट खरीद लेंगे पुराने वाले, तो पता नहीं क्या है ये। और छोटे से यहाँ पे ब्रॉन ब्रेकर उड़ भी रहे हैं, तो अगर कार्ड देखे तो स्टैक्ड है। वैसे ही लाइव इवेंट है या फिर बड़ा शो है, ये बात इससे भी डिसाइड करते हैं बहुत सारे लोग, तो वो भी बता देता हूँ कि भाई शो में लोग कितने आएंगे, क्या दस हज़ार, बीस हज़ार, पच्चीस हज़ार ऐसे कुछ होंगे। तो लास्ट टाइम मैंने ये इंडोर स्टेडियम जो Hyderabad का है इसकी कैपेसिटी देखी थी, तो I think ये पाँच छः हज़ार के आसपास थी, इतने के अराउंड है, मैं बिल्कुल कंफर्म नहीं हूँ। तो फिर उस हिसाब से देखो तो ये वो अटेंडेंस है जो कि यूजुअली रॉ स्मैकडाउन की भी होती है, तो फिर वैसे देखा जाए तो ये बड़ा है। बट सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ तो ये होगी कि टिकट की जो प्राइसिंग है वो किस तरीके से होती है, क्योंकि इससे पहले मैं तो गया नहीं WWE का कभी लाइव शो देखने, लेकिन जो पहले वाली चीज़ उससे मुझे पता था, जो सबसे बड़ी कंप्लेन थी वो थी कि भाई ये टिकट्स के प्राइस बहुत ज़्यादा हैं। एक तो लाइव इवेंट करवा रहे हो, इतने ज़्यादा महंगे महंगे प्राइस रख रहे हो। अब इंडियंस का फिर सीन आपको पता ही है, अगर मन भी होगा और ऐसा ओवर प्राइस होता है तो फिर दिल नहीं मानता, चाहे हमको मन क्यों ना कर रहा हो शो देखने का। क्या मैं जाऊँगा शो देखने? मतलब ऑब्वियसली मैं जाऊँगा शो देखने, क्योंकि ये मतलब <laughs> ये कुछ वैसा मौका है कि हमेशा बार बार तो मिल नहीं रहे मौके, तो फिर इसको मिस तो नहीं कर सकते और काफ़ी सारा कंटेंट भी शूट हो जाएगा आप लोगों के लिए। और मैं ये भी बता देता हूँ कि जो टिकट्स आ जाएंगी ना, जो मतलब चार अगस्त के आसपास आने वाली हैं वो, तो सिक्योर तो मैं करूँगा ही अपने लिए भी और साथ में मैं Free Tickets भी देने वाला हूँ। और ये मैंने आपसे प्रॉमिस भी किया था जब मैंने आपसे कहा था एक बार India का इवेंट अनाउंस होने दो बस, तो फिर जो भी होगा वो कर लेंगे। बट आप इंस्टाग्राम और ट्विटर पे उसके लिए अपडेट ले लेना, क्योंकि वो हमेशा वैसे वीडियोस के थ्रू जा नहीं पाएगी। और मैं चाहूँगा कि मैं उन लोगों को ही दूँ जो कि थोड़े ज़्यादा ऐसे क्लोज़ वाले बंदे हों, ताकि उनको भी ऐसे इवेंट में देखने का मौका मिल जाए, स्पेशली जो अफोर्ड नहीं कर सकता अगर टिकट। तो अभी कंटेंट की बात करी ना, तो दिमाग में जो घोड़े हैं वो तब से ही दौड़ना शुरू हो गए हैं जब से इस इवेंट की अनाउंसमेंट हुई है कि ऐसे कर सकते हैं, वो कुछ पोस्टर वगैरह लेके जाएंगे, ये कुछ मतलब बहुत सारे आइडियाज़ हैं दिमाग में। मेरे ख्याल से जब तक ये इवेंट होगा तब तक बहुत कुछ आप चैनल पर कंटेंट भी एक्सपेक्ट कर सकते हो बढ़िया वाला। और मुझे ये भी बताओ कि आप में से कौन-कौन लोग बिल्कुल चार अगस्त को ही जैसे टिकट्स लाइव होंगी तो उसको बुक करने वाला है। बहुत सारे लोगों के लिए प्रॉब्लम भी है, क्योंकि भाई जो Hyderabad के लोग हैं शायद वो पहले सबसे ज़्यादा प्रेफर करेंगे उस चीज़ को, क्योंकि अगर कोई दिल्ली से, मुंबई से या फिर किसी बाहर सिटी से आ रहा है तो प्रॉब्लम वाली बात तो है। बट वही यार, WWE का I think कितने छः साल बाद आ रही है, तो फिर अब इतना तो अगर बड़े वाले फ़ैन हो तो फिर ऑब्वियसली बड़े वाला फ़ैन ही जा पाएगा ना, क्योंकि फिर खर्चा वर्चा भी काफ़ी होता है उस चीज़ को करने का। सही बताऊँ तो अभी रिसेंटली जो मैं अभी जीत रेसल स्क्वायर में भी गया था लाइव ऐसे देखने के लिए, तो उसके बाद से जो रेसलिंग को अभी एक, एक नया पर्सपेक्टिव पता चला है। और मैं मेरे को बोलते हुए अजीब लग रहा है कि छः साल कंटेंट बनाने के बाद मैं कह रहा हूँ कि एक नया पर्सपेक्टिव है, लेकिन जो सामने देखने का मज़ा होता है वो कुछ अलग ही होता है। और मैं ये भी चाहूँगा कि काश रिंग साइड के ऊपर अगर ये चीज़ हो जाए तो मज़ा आ जाएगा। वैसे इतना ज़्यादा कोई मुश्किल भी नहीं है अगर अच्छे तरीके से जुगाड़ वगैरह किया जाए तो। और जिसने आज तक इवेंट नहीं भी देखा उसके पास भी मौका है। तो मैं आपको अपडेट्स वगैरह सारी देता रहूँगा। बताओ मुझे आप में से कौन कौन लोग आ रहे हैं और आपकी क्या हाइप है इस सुपरस्टार स्पेक्टिकल के लिए। ये वीडियो अच्छी लगी तो लाइक शेयर ज़रूर कर देना, और तब तक आप ज़िंदगी के मजे लो, वरना पता है ना ज़िंदगी आपसे मजे ले लेगी।